Dear friends, welcome in our channel. इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं साइंस के most IMP fifty plus question answers, जो कि आपके आने वाले सभी competitive exams के लिए इम्पोर्टेंट है। हमारे चैनल पर आपके लिए लाते हैं हम कम से कम टाइम में साइंस के ज़्यादा से ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। तो आइए यहाँ पर हम सीखते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, कैंडिला मात्रक है। तो जो कैंडिला है वो किसका मात्रक है? तो ये ज्योति की तीव्रता का मात्रक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर, भूस्थिर उपग्रह की पृथ्वी से ऊंचाई होती है। तो जो भूस्थिर उपग्रह होते हैं यानी कि जो सैटेलाइट होते हैं उनको हम पृथ्वी से कितनी ऊंचाई पर लॉन्च करते हैं? तो छत्तीस हजार किलोमीटर की ऊंचाई पर इन्हें लॉन्च किया जाता है। नेक्स्ट है, जो बल्ब रहते हैं उनका फिलामेंट किसका बना होता है? तो बल्ब का फिलामेंट टंगस्टन मेटल का बना होता है। क्यों बना होता है? क्योंकि इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो काफ़ी हाई होता है। नेक्स्ट है, सूर्य की ऊर्जा का जो स्रोत है वो क्या है? तो सूर्य के अंदर होती है नाभिकीय संलयन अभिक्रिया और इसी के कारण सूर्य के अंदर ऊर्जा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेडियो सक्रियता की माप की जाती है। तो जो रेडियो सक्रियता है यानी कि रेडियो एक्टिविटी है, इसकी जो माप है वो हम गीगर मूलर काउंटर से करते हैं। रॉकेट की गति आधारित है। तो जो रॉकेट की गति है वो किस पर आधारित होती है? तो ये संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूल रंग कहलाते हैं। तो नीला, लाल तथा हरा यानी कि R G B, red, green और ब्लू, ये तीनों ही कलर जो है वो मेन कलर है और दूसरे जो कलर है वो इन्हीं कलर से मिलकर बने होते हैं। नेक्स्ट है, सेक्सटेंट का प्रयोग किया जाता है। तो किसमें किया जाता है? ऊंचाई मापने में हम सेक्सटेंट का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो अगर निकट दृष्टि दोष हो तो उसे दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे ही दीर्घ दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किसका उपयोग करते हैं हम, किस प्रकार के लेंस का? तो उत्तल लेंस का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परमाणु बम का जो सिद्धांत है वो आधारित है, किस पर आधारित है? तो ये नाभिकीय विखंडन प्रक्रिया पर आधारित है, जबकि सूर्य के अंदर जो ऊर्जा होती है वो नाभिकीय संलयन प्रोसेस के कारण होती है। नेक्स्ट है, बिजली के बल्ब में मुख्यतः प्रयोग होती है। तो अक्रिय गैस का प्रयोग हम बिजली के बल्ब में करते हैं। नेक्स्ट है, ध्वनि का वेग सर्वाधिक होता है। तो जो ध्वनि है उसका सर्वाधिक वेग ठोस में होता है, जबकि सबसे कम अगर वेग पूछे तो वो हवा में होता है यानी एयर में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या है? तो जूल होता है ऊर्जा का एसआई मात्रक। नेक्स्ट है, हाइड्रोजन बम आधारित है? तो ये भी नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया पर आधारित है। सूर्य के अंदर जो ऊर्जा का स्रोत है वो प्रोसेस कौन सी है? तो नाभिकीय संलयन है। ऐसे हाइड्रोजन बम जो आधारित है वो भी नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर आधारित होता है। नेक्स्ट है, जल का सर्वाधिक शुद्धतम रूप क्या है? तो जो वर्षा का जल है वो सबसे शुद्ध होता है। नेक्स्ट है, ग्रीन हाउस प्रभाव गैस कौन सी है? यानी कि सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस प्रभाव किस गैस के कारण होता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस यानी कि सी ओ टू गैस के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाढ़ी बनाने तथा आँख, नाक और कान के जांच करने के लिए किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? तो अवतल दर्पण का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, नाभिकीय विखंडन में प्रयुक्त होता है। तो यूरेनियम का प्रयोग करते हैं हम नाभिकीय विखंडन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण का मान पृथ्वी के मान का कितना होता है? तो एक बटे छः भाग होता है। नेक्स्ट है, द्रव अवस्था में पाया जाने वाली धातु कौन सी है? तो पारा यानी मर्क्यूरी एकमात्र ऐसी धातु है जो कि द्रव अवस्था में पाई जाती है, जबकि सभी धातुएँ जो है वो ठोस अवस्था में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुराही का जो पानी है वो ठंडा होता है तो किसके कारण होता है? वाष्पीकरण के कारण होता है। जो सुराही होती है उसके चारों ओर यहाँ पर ऐसे पानी की छोटी-छोटी ड्रॉप्स रहती है और ये जो ड्रॉप है वो वेपराइज होने के लिए अंदर के पानी की जो हीट है उसको ले लेती है और अंदर का जो पानी है सुराही के वो ठंडा हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्लैक होल सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? तो जो ब्लैक होल है इस सिद्धांत का प्रतिपादन एस चंद्रशेखर ने किया था। नेक्स्ट है, बोतल का कॉर्क किस वृक्ष की छाल से बना होता है? तो ये कोक नाम का एक वृक्ष आता है, उसकी छाल से बना होता है बोतल का कॉर्क। बोतल का कॉर्क क्या होता है? तो जो बॉटल होती है उसका जो ढक्कन होता है उसे हम कहते हैं बॉटल का कॉर्क। तो ये कोक नाम का जो एक पेड़ आता है उसकी छाल से बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध से क्रीम को अलग करने पर दूध का जो घनत्व है उसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो दूध का घनत्व बढ़ जाता है अगर उससे हम क्रीम निकाल लेते हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंग लगने पर लोहे के भार में क्या परिवर्तन होगा? तो जो लोहे का भार है वो बढ़ जाता है जंग लगने के कारण। नेक्स्ट है, चिकित्सा शास्त्र का जनक किसे कहा जाता है? तो आईएमपी क्वेश्चन है ये, एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो चिकित्सा शास्त्र का जो जनक है वो हिप्पोक्रेटस को कहा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में कितने प्रतिशत जल होता है? तो मनुष्य के शरीर में 65 से लेकर 80 परसेंट तक जल होता है, यानी पैंसठ से लेकर 80 प्रतिशत तक मनुष्य के शरीर में जल पाया जाता है। नेक्स्ट है, किस रोग में रक्त का थक्का नहीं जमता है? तो आईएमपी क्वेश्चन है ये भी। जो हीमोफीलिया रोग है इसमें रक्त में थक्का नहीं जमता है। जब व्यक्ति को कहीं चोट, छोटी सी भी अगर चोट लग जाती है तो उसका जो रक्त का प्रवाह है यानी कि ब्लड की जो फ्लोइंग है वो रुकती नहीं है, ब्लड निकलता ही रहता है बॉडी से और एक समय ऐसा आ जाता है कि व्यक्ति के इस डिसीज़ के कारण डेथ भी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुपोषण में सबसे अधिक कमी किसकी होती है? तो जो कुपोषण है ये प्रोटीन की कमी के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में यूरिया किस अंग में बनता है? तो हमारे शरीर में जो यूरिया है वो यकृत में बनता है, यानी कि लीवर में बनता है। ठीक है, कहाँ पर बनता है यूरिया? तो यूरिया जो है वो लीवर के अंदर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य में बुढ़ापा किस ग्रंथि के लुप्त हो जाने के कारण आता है? तो बुढ़ापा जो है वो थाइमस ग्रंथि के लुप्त हो जाने के कारण आता है। नेक्स्ट है, रक्तचाप किसके द्वारा नियंत्रित होता है? तो जो एड्रिनल ग्रंथि है इसके कारण हमारे शरीर का जो रक्तचाप है वो नियंत्रित होता है। नेक्स्ट है, दूध को किस ताप पर पाश्चुरीकृत किया जाता है? अब दूध का पाश्चुरीकरण करना या पाश्चुराइजेशन करना क्या होता है? तो दूध को हम बासठ डिग्री सेल्सियस पर गर्म करते हैं और उसके बाद ठंडा किया जाता है और इसी प्रोसेस को कहा जाता है दूध का पाश्चुरीकृत करना, जिससे कि दूध के अंदर जितने भी बैक्टीरिया है वो सब मर जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बी एच सी टेन प्रतिशत का व्यापारिक नाम क्या है? तो बी एच सी यानी कि बेंजीन हेक्सा क्लोराइड का जो व्यापारिक नाम है वो क्या है? गैमेक्सिन है। क्या नाम है? गैमेक्सिन है। नेक्स्ट है, दूध का खट्टा होना किसके द्वारा होता है? तो दूध के अंदर जब बैक्टीरिया आ जाते हैं यानी कि जीवाणु आ जाते हैं या जीवाणु बहुत सारे पनप जाते हैं तो उसी के कारण जो दूध है वो खट्टा हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम मिट्टी कौन सी? मोस्ट मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है ये, कई बार पूछा गया, एमपीपीएससी के एग्जाम में भी ये पूछा जा चुका है क्वेश्चन। तो काली मिट्टी जिसे कि हम रेगुर मिट्टी भी कहते हैं, ये कपास के लिए सर्वोत्तम उपयुक्त मिट्टी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चे का लिंग निर्धारण किसके द्वारा होता है? तो पिता के क्रोमोसोम पर ही निर्भर करता है कि आने वाला जो बच्चा है वो बॉय होगा या गर्ल होगी, यानी कि लड़का या लड़की होना पिता के क्रोमोसोम पर डिपेंड करता है और पिता के भी वाई क्रोमोसोम पर, ठीक है। नेक्स्ट है, जीवन रक्षक हार्मोन किस ग्रंथि से स्रावित होता है? तो जो जीवन रक्षक हार्मोन है ये एड्रिनल ग्रंथि से स्रावित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसके बाद हम, बैरोमीटर के तल का एकाएक गिरना क्या प्रदर्शित करता है? यानी कि जो बैरोमीटर है इसमें अगर पारे का जो तल है वो अचानक से गिर जाए तो यह क्या दर्शाता है? तो यह दर्शाता है कि आंधी और तूफान, तूफान जो है वो आ सकता है। आंधी तूफान के आने की जो संभावना है वो दर्शाता है पारे के तल का अचानक गिरना। बैरोमीटर क्या है? तो ये वायुदाब मापने का एक यंत्र होता है। तो ये थे हमारे आज के 50 plus question answers. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। And thank you so much for watching this video. Thank you.